Hello everyone, welcome back to SSC Math and Algebra previous year question series चल रहा है, यह कब आया था SSC CGL Tier 1 2012 मैं आया था, A B का Maximum Value कब आयेगा, A B equals to Maximum कितना हो सकता, A को अगर 10 ले ले तो A B का Value 10 आयेगा, ठीक है, A को अगर 9 ले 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 तो B का Value कितना 2 है, 9 into 2 मतलब 18 आ रहा है, A को अगर 8 ले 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 तो 8 और 3, 8 और 2 हो रहा है, 10 और 1 नहीं होगा, 9 और 1 मतलब 9 होगा, ठीक है, यह पहले समझो, गलत कर दिया था मैंने, 9 plus 1 तो क्या हो जाएगा, 9 हो जाएगा दोनों का गुना, अब 8 plus 2 क्या हो जाएगा सा, 16 हो जाएगा दोनों का गुना, अच्छा, 7 plus 3, अगर A का Value 7, B का Value 3 रखते हैं, तो कितना हो जाएगा, 27, 21, अच्छा, दिखो सा, जब जब B बड़ा होते जा रहा है, A का Value घटते जा रहा है, तब तब A, B का गुनन बढ़ता जा रहा है, कब तक बढ़ता है, हम लोग चेक करता है, ठीक है, तो 6 और 4 रखेंगे, तो 24, अच्छा, 5 और 5 रखेंगे, तो 25, अच्छा, 4 और 6 रख प्लास में कोई Value दिया हुआ है, when A and B are equal, the multiplication of A, B is maximum, तो सर, in case में भी, इस में भी, A, B, C, D का Value 1 दिया है, तो A equals to B, equals to C, equals to D, अगर आया, तो सर, Maximum Value आ जागा, तो सब का Value कितना है, और कि 1 बड़ा 4 करेंगे, तो 1 को 4 भाग में डिवाइड कर रहा है, तो हर एक में जूड तो यहां से कितना है जारा सर, 5 बड़ा 4 का, whole to the power 4, option number 4 is the correct answer, okay sir, thank you, Baba, stay tuned for the next class.